Hello students, welcome to our channel platform of geography. So student, जैसा कि आप सभी जानते हैं, अभी हम रिवीजन कर रहे हैं important टॉपिक्स का, ठीक है। तो आपके पास में एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि खरपतवार क्या होते हैं और कि, आ, कितने प्रकार के होते हैं, उनका वर्गीकरण कीजिए या फिर उनको विस्तार पूर्वक समझाइए, ठीक है। तो खरपतवार एक बहुत बड़ा टॉपिक है, इस पर ऑलरेडी चार से पाँच वीडियो है हमारे चैनल पर, ठीक है। तो आप उन्हें देख लीजिएगा डिटेल में। तो सबसे पहले आप हेडिंग डालेंगे खरपतवार का अर्थ, ठीक है। तो खरपतवार का अर्थ, ठीक है, खरपतवार क्या है? तो खरपतवार ऐसा पौधा है जो अवांछित स्थानों पर बिना बोए स्वयं ही उग जाता है और उस फसल को विभिन्न रूपों में क्षति पहुंचाकर उपज की हानि करता है, खरपतवार कहलाता है, ठीक है। तो खरपतवार कैसे पौधे होते हैं? एक ऐसा पौधा जो अवांछित स्थानों पर बिना बोए स्वयं ही उग जाता है और उस फसल को विभिन्न रूपों में क्षति पहुंचाकर उपज की हानि करता है, खरपतवार कहलाता है। तो आपको ये क्लियर हो गया कि खरपतवार क्या होता है, ठीक है। एक ऐसा पौधा जो अपने आप ही उग जाता है बिना बोए, उसे बोते नहीं है, ठीक है, वो फसलों के साथ खुद ही उग जाता है और विभिन्न प्रकार से क्षति पहुंचाकर जो उपज होती है फसल की, जो उत्पादन होता है, उसको वह हानि पहुंचाता है। तो ऐसे पौधे खरपतवार कहलाते हैं। एग्जाम्पल के लिए गेहूं की फसल में उगने वाली जई का पौधा, ये खरपतवार का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो गेहूं की फसल में उगने वाला जई का पौधा खरपतवार कहलाता है। नेक्स्ट लाइन से लिखिएगा अब आप, खरपतवार एक ऐसा अवांछित पौधा है जो बिना बोए खेतों तथा अन्य स्थानों पर उगकर तेजी से बढ़ता है और अपने समीप के यानी कि आसपास के पौधों की वृद्धि को दबाकर उपज की क्षमता को घटा देता है, जिससे फसलों की गुणवत्ता गिर जाती है, ठीक है।
तो खरपतवार एक ऐसा अवांछित पौधा है जो बिना बोई खेतों तथा अन्य स्थानों पर उगकर तेजी से बढ़ता है और अपने समीप के पौधों की वृद्धि को दबाकर उपज की क्षमता को घटा देता है, जिससे फसलों की गुणवत्ता गिर जाती है। तो सभी खरपतवार अवांछित पौधे होते हैं, लेकिन सभी अवांछित पौधे खरपतवार नहीं होते हैं। ये एक महत्वपूर्ण तथ्य है। ऐसे पौधे जो खरपतवार के रूप में जाने जाते हैं, मनुष्य के क्रियाकलापों पर प्रतिकूल प्रभाव डालते हैं। ठीक है, तो ऐसे पौधे जो खरपतवार के रूप में जाने जाते हैं, मनुष्य की क्रियाकलापों पर प्रतिकूल प्रभाव डालते हैं। नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे आप खरपतवार की परिभाषा। ठीक है, एक ऐसा पौधा जिसे उस स्थान पर नहीं उगना चाहिए और उग जाता है, तो ऐसा पौधा खरपतवार, ऐसे पौधे को खरपतवार कहा जाता है। ठीक है, या ऐसा पौधा खरपतवार कहलाता है। तो जो डेफिनेशन आप लिखेंगे पीटर के अनुसार लिखेंगे। ठीक है, तो एक ऐसा पौधा जिसकी हानि करने की क्षमता उसकी लाभ करने की क्षमता से अधिक होती है, खरपतवार कहलाता है। पीटर के अनुसार एक ऐसा पौधा जिसकी हानि करने की क्षमता उसकी लाभ करने की क्षमता से अधिक होती है, खरपतवार कहलाता है। नेक्स्ट हेडिंग आप डालेंगे खरपतवारों का वर्गीकरण। ठीक है, तो खरपतवारों के वर्गीकरण में <clears throat> चार प्रकार के खरपतवार आएंगे। जो कुछ खरपतवार एक वर्षीय होते हैं, कुछ खरपतवार दो वर्षीय होते हैं, कुछ तीन वर्षीय होते हैं और कुछ बहुवर्षीय होते हैं। ठीक है, जब आप है, जब आप ये हेडिंग डालेंगे खरपतवारों का वर्गीकरण, ठीक है, तो उसमें आप यही लिखेंगे कि खरपतवार एक वर्षीय खरपतवार, द्विवर्षीय, तीन वर्षीय और बहुवर्षीय खरपतवार। ठीक है, तो इसके बारे में आप लिखेंगे। तो एक वर्षीय खरपतवार वे सभी खरपतवार जो अपना जीवन चक्र एक वर्ष में पूरा करते हैं, ऐसे खरपतवार एक वर्षीय खरपतवार कहलाते हैं। सो एक वर्षीय खरपतवार कौन से होते हैं? वे सभी खरपतवार जो अपना जीवन चक्र एक वर्ष में पूरा करते हैं, एक वर्षीय खरपतवार कहलाते हैं। इसी के साथ साथ आप इन सभी के एग्जाम्पल भी लिखेंगे, ठीक है। तो एक वर्षीय खरपतवार के उदाहरण हैं बथुआ, किशनील और कनकुआ, ठीक है। नेक्स्ट हेडिंग आप डालेंगे द्विवर्षीय खरपतवार, ठीक है। तो इसके अंदर वे खरपतवार आते हैं। <clears throat> तो द्विवर्षीय खरपतवार वे सभी खरपतवार जो अपना जीवन चक्र एक से दो वर्ष में पूरा करते हैं द्विवर्षीय खरपतवार कहलाते हैं, ठीक है। तो वे सभी खरपतवार जो अपना जीवन चक्र एक से दो वर्ष में पूरा करते हैं द्विवर्षीय खरपतवार कहलाते हैं। द्विवर्षीय खरपतवार के एग्जाम्पल हैं जंगली गाजर और जंगली गोभी। थर्ड आप हेडिंग डालेंगे बहुवर्षीय खरपतवार, ठीक है। तो ये तीन ही प्रकार के होते हैं, तीन वर्षीय नहीं होते, ठीक है। बाई मिस्टेक मुझे ध्यान रहा होगा बच्चे। तो बहुवर्षीय खरपतवार, ये सभी खरपतवार जो अपना जीवन चक्र दो या दो से अधिक वर्षों में पूरा करते हैं बहुवर्षीय खरपतवार कहलाते हैं। तो बहुवर्षीय खरपतवार कौन से होते हैं? जिनका जीवन चक्र दो या दो से अधिक वर्षों में पूरा होता है, ऐसे खरपतवार बहुवर्षीय खरपतवार कहलाते हैं। बहुवर्षीय खरप बहुवर्षीय खरपतवार का एग्जाम्पल अभी हम देख लेते हैं। तो बहुवर्षीय खरपतवार के उदाहरण हैं मोथा, हिरनखुरी और दूब घास। ये सब खरपतवार बहुवर्षीय खरपतवार के अंतर्गत आते हैं। इसके बाद आप हेडिंग डालेंगे खरपतवार के प्रमुख प्रकार निम्नलिखित हैं, ठीक है। या कर पहले आप हेडिंग डालिएगा खरपतवार के प्रमुख प्रकार, तो उसके बाद आप लिखिएगा नंबर एक सापेक्ष खरपतवार, नंबर दो नकलची खरपतवार, नंबर तीन जलीय खरपतवार, नंबर चार अहितकारी खरपतवार, और लास्ट है अविकल्पी खरपतवार, ठीक है। तो वर्गीकरण के आधार पर आप उसके वर्षों के बारे में लिखेंगे, ठीक है, एक वर्षीय, द्विवर्षीय और बहुवर्षीय। और जब आप खरपतवार के प्रकार लिखेंगे तो उसमें आप पांच प्रकार के खरपतवार लिखेंगे: सापेक्ष खरपतवार, नकलची खरपतवार, जलीय खरपतवार, अहितकारी खरपतवार और अविकल्पी खरपतवार। तो अगर मैं इन्हें भी डिटेल से पढ़ाऊँगी तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। ऑलरेडी मैंने खरपतवार पर वीडियो बनाई हुई है, तो ये आपको प्रकार पता चल गए हैं कि कौन-कौन से प्रकार होते हैं खरपतवार के, तो आप उन वीडियो को देख लीजिए, ठीक है। तो आप उन वीडियो को देख करके नोट्स बना लेना, ठीक है। और अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट कर देना, ठीक है। तो ये भी मैं शॉर्ट में एक वीडियो बना दूँगी, क्योंकि जो वो वीडियो हैं उनमें बहुत ज़्यादा डिटेल में बताया गया है, ठीक है। लेकिन आप अगर ऑलरेडी वर्गीकरण भी कर रहे हैं, ठीक है, उसके बाद प्रकार भी बता रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको नहीं लिखना है, ठीक है। तो आपको सिर्फ थोड़ा-थोड़ा ही देना है। जैसे कि सापेक्ष खरपतवार है तो सापेक्ष खरपतवार क्या होते हैं सिर्फ उतना ही आपको लिखना है, और अगर एग्जाम्पल होगा तो एग्जाम्पल दे दीजिएगा, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा नहीं लिखना है आपको, ठीक है, सिर्फ तीन से चार लाइनों में इनके बारे में लिख देना आप। तो बच्चों यही थी आज के आपकी ये class थी आज की।